हलो बाइटी फैमिली गुड मॉर्निंग आज है शिवरात्री महा शिवरात्री और आप सभी लोगों को शिवरात्री की हार्दिक शुप काम ना है तो चलिए जल्दी से मैं कर लेती हूं काम वगारा फिर उसके बर नहा के मंदिर वगारा भी जाना है पूजन के लिए और कल रात को हम लोग शादी में गए थे वहां से आते आते बहुत लेट हो गए थे हमें बच गए थे रात की एक और भई रात को तो सारे कपड़पड़े ऐसी फिला के साइट में गेर दिये और मुझे महनदी भी लगानी थी शिवरात्री के नाम की पर भई ये रात को एक बज़े महंदी लगाने की तो हिम्मत दूर है बस यह ओ रहा था कि बस पढ़के सो जाओ और शुकर इस बात का है कि आज के दिन चुट्टी थी फ्राइडे था लेकिन फिर भी शिव रातरी की चुट्टी थी तो थोड़ा सा चैन था कि हाँ बच्चों को स्कूल नहीं जाना था बाकि हाँ बहुत लेट हो गए थे कल शादी में से आते आते तो फैमिली में नहा के आ चुकी हूं और आज मैंन लेकिन दिक्कत है दिक्कत क्या है बताती हूं यह साड़ी मम्मी दी थी और तयार कराकी ही दी और इसमें से उन्होंने ब्लाउस पीस कठी नहीं करा है शायद से इसी के अंदर है और इसकी प्लेट देखी अब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस दस फ्लीट बंडरी इतनी एक तो पहले हैं, मोटी हूं में उपर से यह, इतनी सारी प्लेट हो गई है, देखो, इतनी सारी, और यह इतनी भारी हो गई है न, बस पूछो मत, यहां से बड़ी मुश्किल से सेट करिया है, साडी, और अब काम यह बढ़ गया है, कि साडी में पहने में बड़ी बड़ी है, लेकिन इतनी सारी प्लेट होगी न, तो ऐसा लग रहा है, बतनी कितना गुपड़ जुपड़ सा, अजीब सा लग रहा है, वैसे साडी बहुत अच्छी है, अच्छी लग बहुत है, और आजशी ब्रात्री है, तो मैंने सोचा चलो, कुछ च किसी खास दिन पे पहन होगी, मैं नॉर्मली न, नहीं पहन पाती हूँ, खास दिन के लिए रख लेती हूँ, तो बस उनी में से ये भी एक साडी थी, पर अगर मैं खोल के देख लेती न, इसे कली, तो पता चल जाता, लंबी है, पर खोल के देखी नहीं, और अब लंबी ह और देखें, लड़ू गोपाल और मेरी मैचिंग मैचिंग होई है, लड़ू ने भी आज नहीं कोशाक पहनी है, पिंग कलर की, मजेंटा कलर की और मेरी भी साड़ी मजेंटा कलर की ही है, चलो घर की तो पूजा हो गई है, आप फटा फट से तयारी कर लेते हैं मंदीर में जाने के और आज घर में सभी ने वरत रखा है, हजबंड और मैं तो रखती हैं, पर आज बच्चों ने भी वरत रखा है, मिर साथ खोपट हो गया, खोपट हूं क्या को, तो देखिए, पूझा के लिए बेर लिए को, और सिर्फ दो बेर बच्चे हैं, और बच्चों ने खतम कर दिये, खतम कर दिये, खाने के लिए खा लिए, बता तो दो, अभी अभी देखाया और अप सिर ये दो वेर बच्चे है, चलो अब रस्तें मिल जाएंगे तो ठीके ने, तो यही दो चड़ाओंगी तो यहां मैंने थाली तयार कर ली है, चूड़ी वगरा रख ली है मातरानी के लिए महंदी और सारा सिंगार का समान, फूल, बेल पत्र, फल, कलावा, जनेव, माचिस, सब कुछ माचिस नहीं है, माचिस लाँगा, नहीं है, माचिस है, यह दूद हो गया, और यह हो गया पान तो हमारा जो गाउं का मंदिर है, उसी मंदिर में आते हैं, हम लोग पूज़ा वगरा करने के लिए, कोई भी तीस्तियोहार होता है, तो बहुत ज़दा दूर तो नहीं है, पैदल भी आया जा सकता है, या कई बर मैं स्कूटी पे आ जाती हूँ, और हस्बेंड वगरा के स सभी ने यही सोचा था, और भै मंदिर में इतनी भैंकर भीड थी कि बस पूछो मता, लेकिन सारी देवराने जी ठानिया मिल गई थी, इस बात की खुशी है, पूज़ा करने के बाद बाहर ये जो बर्गत का पीपल का पेड़ा है, इन्हें सीचा चाता है, तो उनकी मैं और बेटा हम तीन ही आये थे बस, तो अब हम घर जा रहे थे, घर आते ही, जो पूज़ा के बर्तन थे, सबसे पहले मैंने उन्हें क्लीन करके रखा, क्योंकि जूटे बर्तनों में भी नहीं डालते हैं, तो इहां पर सारे बर्तन वगएरा मैंने दोल्ची वगएरा धो और कुछ लोगों के यहां पर शायद कुछ खाते पिते नहीं है, हमारे आप मंतिर से आके ना, मताब दूच चाय बगएरा ले लेते हैं, या लस्सी ले ले लो, मताब फलहार कुछ भी ले लेते हैं, नमक बगएरा जो है वो शाम्पुई खाएंगे, खाना एक्तन अब भूख लग लग दी है, तो मैंने सजजज़वा थोड़ा सा कुछ बना देते हैं बच्चो के लिए, तो यहां मैंने यह मूवनि ले रखिया है, तो बस देशी गी में पहले पूवन्दूँगी और फिर इसी में मखाने भूदूँगी ताकि बच्चो को थोड़ा सा लगे के हाँ बे कुछ खा लिया है, मम्मी नमस्ते, क्यों? तो यहां मैंने अपनी मम्मी को कॉल मिला लिया था, और जब मैं कुछ काम करती हूँ न किचन में, तो इस तरह से स्पिकर पे फोन करके तब बात करती हूँ, तो काम भी हो जाता है, और बात का काम भी निमट जा और अभी हम बैट के बात ही कर रहे थे, इतने महीं कॉल आया कि भई डिलीवरी बॉय आया है कुछ देने, और ये बेटे ने न दो ती निन पहले ही अपने ले कुछ ओडर किया था, बस वही आया है, और बेटा इतना खुश था, आप देखी सकते है, उसकी ममी कब आयेंगे, हाला कि डिलीवरी डेट दी हुई थी, 11 की, लेकिन आज ही आगए है, आट को ही, और ठीक लग रहे हैं वैसे, पर हाँ, बेटा बहुत खुश है, मैंने का रहे रिटेंद करवा दो, छोटे मंगा दू कर रहे, नहीं ममी यही ठीक है, उसके बाद शार हमें मैंने बर बाद किया, कुछ भी ने किया, उसके अखिशने का मनी नहीं नहीं कर रहा है, तो चली अब हो गई है शां मार्ण कर ले दो, आप खाने की दयारी विल्टे, तो यहां मैंने यह घीआ ले लिप הुलाँके है,अज से भूण लेकर एक चामच काश की भून ल तोड़ी आधी हो गई ना फिर मैंने इसमें ये मखाने पीस के तबाड़ कर दिये हैं और इसे हम थोड़ी दिर और पकाएंगे थोड़ी और गाड़ी सी हो जाएगी ये और आप अपने टेस्ट के सापसे इसमें मीठा डाल लेना थोड़ा सा केसर डाल लेना जिससे कलर और बहुत अच्छा सा आ जाता है और आप चाहिए तो इसे बिलकुल सुका के बिलकुल हलवे जैसा भी बना सकते हैं या फिर इस तरह से ही खा सकते हैं लेकिन मैंने इसे थोड़ सा ब्लेंडर से इस तरह से पीस दिया था और यह बिलकुल सफ्ट सा पेस्ट हो गया था जैसे या बासुंदी होती है रबडी होती है कुछ उस टाइप का हो गया था और देखो कुछ इस तरह से है यह इस तरह से थिक सी हो गया क्रीम क्रीमी सी उसके बाद मैंने इसमे थोड़ा सा रोज एसेंस डाला है थोड़े से ड्राइफूट्स वगरा डालके गानिश कर दिया है और इसे चिल करके खाएंगे फैमली खाने का कान कम्प्लीट हो चुका है और बस अभी पकोडियां तल रही हुँ मैं वो तो बैच एक करती तला जाएगा और अभी टैल हो गया है शाम के 7 बज साथ बच्चुके हैं पाकिसाब खाना मेरा कम्प्रीट है किचन भी मेरी सावाफ है बस जली से यह पकोड़ी बगार के काम हो जाए इतने मैं अपनी जो है शाम की संध्या आर्पी जोद्बती कर लो कि अंदेरा होनी वाला है पूजा भी हो चुकी है खाना भी बन चुका ह साथ ही में मैंने ये बनाई थी धनिये की चटनी और ये मैंने बनाया था खीरे का मसाले वाला रायता साथ ही में बनाई थी मैंने ये कुट्टू की पकोड़ी हमारी घर में सब भी को बहुत पसंद है कुट्टू की पकोड़ी तो ये थी मेरी आज की शिवरात्री स्पेश तो आज का व्लॉग में यही पर एंड करती हूं आज का व्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर पसंद आया हो तो जादा से जादा शील कीजिएगा अपने फ्रेंड फैमली के साथ ताकि हमारी यूटुब फैमली बड़ी बड़ी और बड़ी हो सके तो फिर मिलूँगी नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए टेक केर और बबाई